हे गाइज, मेरा नाम देवबिंद और आप सभी लोगों का मेरे इस यूट्यूब चैनल Tech Dev में स्वागत है। तो दोस्तों, ये है एम एस powerpoint का ट्यूटोरियल नंबर फोर। अगर आप अभी तक ट्यूटोरियल नंबर थ्री नहीं देखें तो आप ऊपर दिए गए आई बटन पर क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं, या तो नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन लिंक पे भी क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। तो दोस्तों, ये है file menu का पार्ट टू, जिसमें मैं आप लोगों को बताऊंगा file search, web page preview, page setup, print preview and print option के बारे में। ओके, तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे दिया फर्स्ट नंबर पे फाइल सर्च ऑप्शन। इसके लिए आपको जाना है आपके अपने फाइल मेनू में, और फाइल मेनू में जाने के बाद आपको नीचे यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा फाइल सर्च के नाम से, तो आपको एक बार यहाँ पे क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका फाइल सर्च का डायलॉग बॉक्स आपके स्लाइड के राइट साइड में ओपन हो जाएगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, इसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा है सर्च फॉर, और नीचे आपको यहाँ पे मिलेगा एक छोटा सा बॉक्स, तो आपको एक बार यहाँ पे क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपको अपने फाइल का नाम टाइप करना है। ओके, तो मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया माई प्रेजेंटेशन। ओके, मैंने अपने डेस्कटॉप पे माई प्रेजेंटेशन के नाम से एक फ़ाइल सेव किया है। ओके, तो मैं चाहता हूँ कि जो मेरा डेस्कटॉप पे माई प्रेजेंटेशन के नाम से फाइल है वो यहाँ पे सर्च हो जाए। ओके, तो आपको अपने फाइल का नाम टाइप करना है, और नाम टाइप करने के बाद आपको यहाँ पे एक बटन मिलेगा गो का, तो आपको एक बार यहाँ पे क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे ये सर्च करके ला दिया माई प्रेजेंटेशन के नाम से एक फ़ाइल, तो आपको एक बार यहाँ पे क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका माई प्रेजेंटेशन का फाइल ओपन हो जाएगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, तो ये था हमारा फाइल सर्च ऑप्शन। इसके बाद आपको नेक्स्ट ऑप्शन मिलेगा वेब पेज प्रीव्यू का। ओके, इसके लिए आपको जाना है आपके अपने फाइल मेनू में, और फाइल मेनू में जाने के बाद आपको यहाँ पे नीचे एक ऑप्शन मिलेगा वेब पेज प्रीव्यू के नाम से, तो आपको एक बार यहाँ पे क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं जो आपकी फाइल थी ये एक ब्राउजर के ऊपर ओपन हो गई, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, तो ये था हमारा वेब पेज प्रीव्यू ऑप्शन, जिससे आप अपने फाइल को इंटरनेट पेज के ऊपर देख सकते हैं। इसके बाद आपको नेक्स्ट ऑप्शन मिलेगा पेज सेटअप का। ओके, इसके लिए आपको जाना है आपके अपने फाइल मेनू में, और फाइल मेनू में जाने के बाद आपको नीचे यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा page setup का, तो आपको एक बार यहाँ पे क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका पेज सेटअप का एक छोटा सा डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, इसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है स्लाइड साइज फॉर। ओके, तो यहाँ पे by default on screen show option select है। आप चाहें तो यहाँ पे क्लिक करके अलग आप यहाँ पे साइज भी सेलेक्ट कर सकते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं आपको अलग अलग इसमें साइज आपको यहाँ पे मिलेगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, आप चाहें तो यहाँ पे A four, A three, B four, B five भी आप यहाँ पे पेज ले सकते हैं। ओके, इसके बाद नीचे आप यहाँ पे देख सकते हैं इसका दिया है विथ और यहाँ पे दिया इसका हाइट, तो आप इसका विथ हाइट भी यहाँ पे सेट कर सकते हैं। इसके बाद आप चाहें तो यहाँ पे इसका ओरिएंटेशन भी चेंज कर सकते हैं। ओके, आप देख सकते हैं इसका जो बाय डिफ़ॉल्ट ओरिएंटेशन यहाँ पे दिया है ये है आपका लैंडस्केप, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, आप चाहें तो यहाँ पे इसको पोर्ट्रेट भी कर सकते हैं। ओके, तो मैंने इसको यहाँ से ओके कर दिया, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, तो ये था हमारा पेज सेटअप ऑप्शन जिससे आप अपने पेज की सेटिंग कर सकते हैं। इसके बाद आपको नेक्स्ट ऑप्शन मिलेगा प्रिंट प्रीव्यू का, आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके लिए आपको जाना है आपके अपने फाइल मेनू में, और फाइल मेनू में जाने के बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन मिलेगा प्रिंट प्रीव्यू का, तो आपको एक बार यहाँ पे क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं आपके स्लाइड का प्रीव्यू यहाँ पे दिखाई दे देगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, इसके बाद आपको यहाँ पे टॉप साइड में एक बटन दिखाई देगा क्लोज प्रीव्यू का, तो आप एक बार यहाँ पे क्लिक कर दीजिए। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपका प्रिंट प्रीव्यू क्लोज हो जाएगा। ओके, तो ये था हमारा प्रिंट प्रीव्यू ऑप्शन जिससे आप अपने पेज का प्रीव्यू देख सकते हैं। ओके, इसके बाद आपको नेक्स्ट और लास्ट ऑप्शन मिलेगा प्रिंट का, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, इसके लिए आपको जाना है आपके अपने फाइल मेनू में, और फाइल मेनू में जाने के बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा प्रिंट का, आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसका शॉर्टकट की आपको मिलेगा कंट्रोल प्लस पी। तो मैंने एक बार यहाँ पे क्लिक कर दिया। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका प्रिंट का डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, इसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे दिया इसका प्रिंटर, और प्रिंटर में आपको यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन मिलेगा नेम का। ओके, तो आप यहाँ पे क्लिक करके आप अपने प्रिंटर का नाम सेलेक्ट कर सकते हैं। ओके, इसके बाद आपको यहाँ पे राइट साइड में मिलेगा प्रॉपर्टी का ऑप्शन, तो आप यहाँ पे क्लिक करके इसका प्रॉपर्टीज भी आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। ओके, प्रॉपर्टीज में आपको यहाँ पे मिलेगा इसका ओरिएंटेशन, तो आप यहाँ पे क्लिक करके आप चाहें तो इसको पोर्ट्रेट या तो आप चाहें तो इसको लैंडस्केप भी कर सकते हैं। ओके, तो अगर आप पोर्ट्रेट के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके पेज का लंबाई ज़्यादा होगा, अगर आप यहाँ पे लैंडस्केप सेलेक्ट करते हैं तो आपके पेज का चौड़ाई ज़्यादा होगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, इसके बाद आपको यहाँ पे नीचे एक बटन मिलेगा ओके का, तो आप यहाँ पे ओके कर दीजिए। ओके, तो ये था हमारा प्रॉपर्टी ऑप्शन। इसके बाद आपको नीचे यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा नंबर ऑफ कॉपी का, तो आप यहाँ पे क्लिक करके आप जितने भी कॉपी निकालना चाहते हैं उतने आप यहाँ पे नंबर टाइप कर सकते हैं। ओके, इसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है कलर, इसके बाद यहाँ पे लिखा है ग्रे स्केल। ओके, तो आप यहाँ पे क्लिक करके आप अपने पेज को कलर में भी आप प्रिंट कर सकते हैं, या तो आप चाहें तो यहाँ पे ग्रे स्केल कलर मतलब ब्लैक एंड व्हाइट में भी आप अपने पेज को प्रिंट कर सकते हैं। ओके, तो ये सब सेटिंग करने के बाद आपको यहाँ से ओके कर देना है। ओके, तो ये था हमारा प्रिंट ऑप्शन जिससे आप अपने डॉक्यूमेंट को प्रिंट कर सकते हैं। ओके, तो ये थे फाइल मेनू कुछ ऑप्शन जिसके बारे में मैंने आप लोगों को इस वीडियो में बताया। तो उम्मीद है कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल को भी प्रेस कर दीजिए ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो thanks for watching my video.